नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन से संबंधित एक और नया ताज़ा अपडेट latest news आप सभी पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। एक बार फिर से वृद्धावस्था पेंशन योजना का पैसा लाभार्थियों के बैंक खाते में तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये ये पेंशन राशि सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी गई है। लाभार्थियों के बैंक खाते में पेंशन राशि पहुंच गई है। इसका हम आपको एक प्रूफ भी दिखाने वाले हैं और किस तारीख में यह पैसा भेजा गया है वह भी जानकारी आपको मिलने जा रही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले हम आपको बताते हैं मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ की सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य में एक हज़ार रुपये प्रति महीना के हिसाब से पेंशन राशि को ट्रांसफ़र किया जाता है। तीन हज़ार रुपये जो अभी हाल ही में ही लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र हुई है, वह लाभ मिला है वृद्धावस्था पेंशन योजना को, क्योंकि सबसे पहले जो पेंशन राशि भेजी गई थी वह विकलांग व्यक्तियों की भेजी गई थी। तो सबसे पहले विकलांग व्यक्तियों को उत्तर प्रदेश राज्य में पेंशन का लाभ मिला। सभी विकलांगों के बैंक खाते में तीन तीन हज़ार रुपये जो पेंशन राशि है, यानी कि अप्रैल, मई और जून महीने की, ये सबसे पहले विकलांगों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र हुई थी। उसके बाद फिर पेंशन जो ट्रांसफ़र की गई थी वह तलाकशुदा महिला, विधवा महिलाओं के बैंक खाते में तीन तीन हज़ार रुपये पेंशन राशि को ट्रांसफ़र किया गया था। सबसे लास्ट में नंबर आया था वृद्धावस्था पेंशन योजना का, यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य में रहकर जो वृद्धावस्था पेंशन योजना का, बुढ़ापा पेंशन योजना का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, पेंशन बनी है, उन सभी के बैंक खाते में अप्रैल, मई, जून महीने की जो पेंशन राशि है तीन तीन हज़ार रुपये ये ट्रांसफ़र कर दी गई है। देखिए, यहाँ पर सरकार समय समय से लाभार्थियों बैंक खाते में पेंशन को ट्रांसफ़र कर रही है। अभी हाल ही में ही कुछ दिन पहले ही सरकार द्वारा पेंशन को ट्रांसफ़र किया गया था। कुछ ज़िलों में बहुत से ऐसे पेंशन धारक रह रहे हैं, हर एक ज़िले में जिनके बैंक खाते में पेंशन राशि नहीं पहुंच पा रही है। यदि आप पेंशन के पोर्टल पर जाकर देखेंगे तो वहां लिस्ट भी अभी तक अपडेट नहीं की गई है वृद्धावस्था पेंशन धारकों की। तो यहाँ पर कुछ ही समय लगेगा, यानी कि जब तक वृद्धावस्था पेंशन योजना की सभी के लाभार्थियों बैंक खाते में पेंशन को ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा तब तक पेंशन की जो लिस्ट है वह पोर्टल पर अपडेट नहीं हो पाएगी। उत्तर प्रदेश राज्य में हर एक पात्र लाभार्थियों के बैंक खाते में, चाहे वह दिव्यांग हो, विधवा हो, वृद्धावस्था हो, तलाकशुदा हो, या कोई सा भी पेंशन धारक हो, हर एक लाभार्थी के बैंक खाते में अप्रैल, मई, जून महीने की पेंशन राशि को ट्रांसफ़र किया जाएगा। जो पात्र व्यक्ति होंगे और किसी के पेंशन के एप्लीकेशन फॉर्म में गलतियाँ नहीं होगी, उन लाभार्थियों को अप्रैल, मई, जून महीने की पेंशन राशि मिल रही है। अभी फिलहाल जो पेंशन राशि ट्रांसफ़र की जा रही है वह वृद्धावस्था पेंशन धारकों की है। अब इसका हम आपको एक प्रूफ भी दिखाने वाले हैं, तो यहाँ पर हम आपको प्रूफ दिखा देते हैं। देखिए, हमारे पास ये एक मैसेज आया था एक पेंशन धारक का, जो कि एक वृद्धावस्था है। किस प्रकार से उन्होंने हमारे पास मैसेज भेजा था, हम उसकी भी जानकारी आपको देंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप मैसेज देखिए। इसमें मैसेज में स्क्रीनशॉट में लिखा हुआ है, डियर कस्टमर योर अकाउंट, ये अकाउंट नंबर है। इस अकाउंट नंबर में has a credit by transfer तीन हज़ार रुपये ऑन चौबीस आठ दो हज़ार तेईस, यानी कि चौबीस अगस्त दो हज़ार तेईस को इन लाभार्थियों के बैंक खाते में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पेंशन योजना का जो पैसा है तीन हज़ार रुपये अप्रैल, मई, जून महीने का, वह ट्रांसफ़र हो चुका है। टोटल बैलेंस इनका हो जाता है तीन हज़ार दो सौ बारह रुपये, यानी कि दो सौ बारह रुपये दशमलव जीरो छः पैसे पहले ही इन लाभार्थियों के बैंक खाते में आ, पहले ही बैलेंस था। अब तीन हज़ार रुपये आने के बाद टोटल बैलेंस हो जाता है तीन हज़ार रुपये, यानी कि तीन हज़ार दो सौ बारह रुपये दशमलव छः पैसे। तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं। अब जो ये स्क्रीनशॉट आया है यह एक वृद्धावस्था पेंशन धारक का है। किस माध्यम से उन्होंने हमारे पास मैसेज भेजा, देखिए जो ये मैसेज आया है, हमारा एक चैनल है इंस्टाग्राम पर Rkyojana के नाम से, तो हमारा लिंक में हमने आ, अपने चैनल का लिंक दिया था, इंस्टाग्राम चैनल आईडी का, तो उस माध्यम से उन्होंने हमारे पास ये स्क्रीनशॉट भेजा है। उन्होंने बताया कि सर हमारी पेंशन 24 अगस्त को बैंक खाते में पहुंच गई है। तो यदि आप भी वृद्धावस्था पेंशन योजना का लाभ प्राप्त कर रहे हैं तो आप एक बार अपने बैंक में जाकर देखिएगा, सरकार लाभार्थियों के बैंक खाते में पेंशन को ट्रांसफ़र कर रही है। देखिए, बहुत से ऐसे पेंशनर्स हैं उत्तर प्रदेश राज्य में, चाहे वह दिव्यांग हो, विधवा महिला हो, तलाकशुदा महिला हो, वृद्धावस्था पेंशन धारक हो, जिनके बैंक खाते में फिलहाल पेंशन राशि नहीं पहुंच पाई है। हम देखिए बात कर रहे हैं अप्रैल, मई, जून महीने की, तो ये तो पेंशन रुक गई है। क्यों रुकी है? क्योंकि पहले ही लाभार्थियों के बैंक खाते में कुछ यानी कि पेंशन जो फॉर्म है पेंशन का, उसमें गलती हो रही है। अब ज़्यादातर जो गलती पाई जा रही है वह आपका पी एफ एम एस है, यानी कि पी एफ एम एस, यानी कि ये मिसमैच हो रहा है। मिसमैच कब होता है? जब कोई गलतियां हो जाती है, अकाउंट नंबर आपका सही नहीं हो, आईएफएससी कोड आपका सही नहीं हो तो इन स्थिति में आपका पीएफएमएस एक्सेप्ट नहीं हो पाता है, मिसमैच हो जाता है या इनवैलिड आपको लिखा मिलेगा। ये जानकारी आप अपने नज़दीकी जन सुविधा केंद्र पर जाकर अपने आवेदन फार्म को ओपन कराकर देख सकते हैं ऑनलाइन ही। इसके ऊपर हमने एक वीडियो भी बनाई हुई है, तो आप हमारी पिछली वीडियो देखिए, उसमें तरीका भी बताया गया है कि आप अपने आवेदन फार्म को कैसे ओपन कर सकते हैं घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से। देखिए, यहाँ पर हमने आपको एक प्रूफ भी दिखा दिया है। आप सभी pension धारकों के लिए यह एक latest news है, newupdate है। यदि आपके बैंक खाते में pension नहीं पहुंची तो एक बार आप अपने पासबुक को अपडेट कराकर जरूर देखिएगा। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। देखिए, हमारा जो इंस्टाग्राम का चैनल आईडी है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यदि आपका कुछ सुझाव है या आपकी pension नहीं आ रही है, आपके मन में कोई सवाल है, डाउट है, या ये आप मैसेज हमारे यूट्यूब कमेंट में भी कर सकते हैं जाकर, या फिर आप हमारे इंस्टाग्राम आईडी का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आपका कोई सवाल है तो आप वहाँ से भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। देखिए, जिन भी pension धारकों की गलती हो रही है एप्लीकेशन फार्म में pension के, तो आपके आधार कार्ड की आवश्यकता होगी, मोबाइल नंबर की आवश्यकता होगी और बैंक की पासबुक की आवश्यकता होगी। सभी की आपको फोटो स्टेट करा लेनी है। फोटो स्टेट कराने के बाद उत्तर प्रदेश राज्य में जिस भी आप ज़िले में रहते हैं, कोई सा भी आपका ज़िला हो, सभी ज़िले में एक ज़िला समाज कल्याण बनाया गया है, विकास भवन बनाया गया है। वहाँ पर अधिकारी बैठे होते हैं। आपके ज़िले के जितने भी pension है, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठावस्था, सभी की देखरेख वे अधिकारी करते हैं। यदि किसी की pension नहीं आती तो वह भी डेटा उनके पास वहाँ पर रहता है। जिसकी pension पहुँच चुकी है तो वह भी डेटा उनके पास इकट्ठा रहता है। तो यदि आपकी pension नहीं आई तो आप अपने ज़िला समाज कल्याण में या विकास भवन में जाकर अधिकारियों से संपर्क करें। उनको बताइए कि इतने दिन हो गए हमारी pension नहीं आ रही है। पूरी pension का निवारण आपके वहाँ से ही होगा। यदि आपके मन में कोई सवाल है, डाउट है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।